इस वीडियो में दिखाई गई उन्हीं एक्सरसाइजेस को आपको करना है जिन्हें आपको करने के लिए कहा गया है। पहली एक्सरसाइज है पेक माइनर स्ट्रेच। इसे 30 सेकंड तक होल्ड करके रखें और तीन बार दोहराएँ। लेटकर दोनों हाथों को बगल में सटा लें और दोनों कंधों को पीछे की तरफ़ इस तरीके से खींचें कि वो पीछे आपस में मिल जाएँ और कंधों में आगे की तरफ़ खिंचाव महसूस हो। दूसरी एक्सरसाइज है ऑफ़र लेवी। ये सबसे ज़रूरी एक्सरसाइज है तो इसे ठीक तरीके से करें। इसे करते समय सारी मूवमेंट हमें दूसरे हाथ से दर्द वाले हाथ को पकड़ के ही करनी है और दर्द वाले हाथ पे कोई प्रेशर नहीं लगाना है। लेटकर कोहनी सीधी रखते हुए दूसरे हाथ से दर्द वाले हाथ को पकड़कर ऊपर की तरफ़ ले जाएँ। जितना हो सके उतना ऊपर लेके जाना है। ऐसे दस बार ऊपर नीचे करना है। दस रिपीटेशन होने के बाद दोनों हाथों को मुँह के सामने लाकर अलग कर लें और दोनों को दस सेकंड तक ऐसे ही रखें। फिर उसको दूसरे हाथ से दोबारा से पकड़कर नीचे की तरफ़ ले आएँ। ये सारी मूवमेंट एक साइकिल है, ऐसी हमें पाँच या दस साइकिल करनी है। आगे बताई जाने वाली सभी एक्सरसाइजेस में दस सेकंड तक पोजीशन होल्ड करें और दस बार रिपीट करें। तीसरी एक्सरसाइज है लो फ्लाइज। कमर को बिल्कुल सीधा रखते हुए बैठ जाएँ और हाथों को दिखाए गए तरीके से बाहर की तरफ़ खींचें। इसे करते समय दोनों कंधों के बीच में नीचे की तरफ़ खिंचाव महसूस होना चाहिए। अगली एक्सरसाइज है रेजिस्टेड एक्सटर्नल रोटेशन। दर्द वाले हाथ को बगल से सटा कर रख लें, कोहनी को 90 डिग्री पर मोड़ लें। कलाई से थोड़ा ऊपर इस हाथ को दूसरे हाथ से पकड़ कर रखें। अब दर्द वाले हाथ को कंधे से बाहर की तरफ़ घुमाने की कोशिश करें और दूसरे हाथ से इस मूवमेंट को रोकने की कोशिश करें। इस एक्सरसाइज के दौरान कोहनी और कंधा पूरे समय बगल से लगी हुई होनी चाहिए। अगली एक्सरसाइज है रेजिस्टेड इंटरनल रोटेशन। पिछली एक्सरसाइज की तरह ही पोजीशन बनाते हुए इस एक्सरसाइज में हाथ को अंदर की तरफ़ ढकेलना है, दूसरे हाथ की मुट्ठी बनाकर उसे अंदर आने से रोकना है। छठी एक्सरसाइज है एंटीरियर डेल्टॉइड। एक छोटा तकिया या टॉवेल का रोल बनाकर दीवार से लगा लें। हाथ को बगल में रखकर कोहनी को 90 डिग्री से मोड़ते हुए मुट्ठी बनाकर उसे तकिए की तरफ़ ढकेलें। इस एक्सरसाइज के दौरान कंधे और कोहनी पे कोई मूवमेंट नहीं होनी चाहिए और कंधे में आगे की तरफ़ प्रेशर महसूस होना चाहिए। इस एक्सरसाइज को हम दूसरे हाथ के मदद से भी कर सकते हैं। इसमें दूसरा हाथ मुट्ठी के सामने की तरफ़ लगा लें और हाथ को आगे बढ़ने से रोकें। अगली एक्सरसाइज है पोस्टीरियर डेल्टॉइड।
दीवार से पीठ सटाकर खड़े हो जाएं, कोहनी को 90 डिग्री पर मोड़ के कोहनी के पीछे एक तकिया लगा लें और उसे पीछे की तरफ ढकेलें। ढकेलते समय कोहनी या कंधे पे कोई मूवमेंट नहीं होनी चाहिए और प्रेशर कंधे के पीछे की तरफ आना चाहिए। आखिरी एक्सरसाइज है लैटरल डेल्टॉइड। दीवार से सटकर खड़े हो जाएं, कोहनी को 90 डिग्री पर मोड़ लें और कोहनी और दीवार के बीच एक तकिया लगा लें। कंधे से ताकत लगाते हुए कोहनी और तकिए को दीवार की तरफ ढकेलें और इसमें कंधे या कोहनी पे कोई मूवमेंट नहीं होनी चाहिए और प्रेशर कंधे की बाहर की तरफ महसूस होना चाहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।